यूपी और उत्तराखंड की खबरों के लिए ABP Ganga को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। अब इस मसले पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं भाजपा किसान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Rajkumar Chahar, जिन पर किसानों को मनाने की जिम्मेदारी ज्यादा मानी जा सकती है। बहुत स्वागत है Rajkumar Chahar साहब आपका ABP Ganga पर। मेरा सवाल आपसे यह है सर, तेरह दिन से आंदोलन जारी है, आज Bharat Bandh हुआ, लगातार किसानों का मुद्दा तूल पकड़ रहा है, क्यों नहीं मना पा रहे आप किसानों को? कहां पर दिक्कत आ रही है जो किसान भरोसा नहीं कर पा रहे? आवाज मिल रही है आपको चाहर साहब?
जी आ रही है आवाज।
मेरा आपसे सवाल यह है सर, देखिए तेरह दिन हो गए आंदोलन करते करते, आज तो भारत बंदी भी देख ली इस पूरे देश ने, किसान अपनी मांग लगातार रख रहे हैं और लगातार बातचीत हो रही है सरकार से, कहां पर कमी छूट जा रही है? ऐसी कौन सी स्ट्रेटेजी आपकी काम नहीं आ रही कि किसान भरोसा नहीं कर रहे आप पर?
देखिए, देश के किसानों को देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी पर पूर्ण भरोसा है,
हम्म।
लेकिन जो विपक्ष के लोग हैं, कांग्रेस पार्टी सहित जो अन्य पार्टियां हैं, वो पहले दिन से किसानों के मन में उन्होंने एक भ्रम डालना शुरू कर दिया, उनको डराना शुरू करा दिया, उनको बरगलाना शुरू करा दिया कि आने वाले समय में किसानों का बड़ा नुकसान होने वाला है, आने वाले समय में ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, किसान के मन में भ्रम डाल दिया।
हम्म। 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 हम्म।
तो किसान से तो हमारी बातचीत चल रही है। केंद्र की सरकार, आप जानते हैं कि पिछली बार दो तीन मीटिंगें उनकी हुई हैं, कल नौ तारीख को फिर मीटिंग होनी है और आज माननीय अमित शाह जी के साथ किसानों के नेताओं की बैठक चल रही है। तो किसानों के हित में लाए हुए बिल विपक्ष को इतने नागवार क्यों गुजर रहे हैं, ये समझ से परे है।
चाहर साहब, आप विपक्ष पर आरोप लगा रहे हैं, ठीक है, विपक्ष बरगलाने की कोशिश कर रहा है, मैं अगर आपकी ये बात भी मान लूं तो उन किसानों के बारे में आप क्या जवाब देंगे जो सड़कों पर हैं, जो लगातार किसान से बातचीत कर रहे हैं लेकिन संतुष्ट नहीं हो पा रहे हैं, हाँ या ना में जवाब चाह रहे हैं?
देखिए, मैं आपसे फिर कहना चाहता हूं, ये जो तीन विधेयक आए हैं, ये देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने पूरे देश के किसानों के लिए दिए हैं।
हम्म।
ये कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता, अन्य ऐसे दल जो विपक्ष के नाम पर विपक्ष की स्थिति में नहीं बचे हैं, जिन विपक्षी पार्टियों को अपनी हैसियत और औकात पता चल गई है लगातार होने वाले चुनावों में, जो विपक्ष की भूमिका लायक जो लोग नहीं बचे हैं, उस तरह के लोग किसानों के मन में लगातार भ्रम डालने का काम कर रहे हैं।
हम्म।
और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, कि आने वाले समय में ये जो किसान आज भ्रमित हैं, जितने भी किसान भ्रमित होंगे, वो भ्रमित किसान आने वाले समय में फिर कहेंगे कि मोदी जी सही थे और ये लोग हमें गलत बरगला रहे थे, ये हमारे मन में भ्रम डालने का काम कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो ये तो सीधी सीधी एक राजनीतिक रूप से इसको किसानों को भड़काने का काम चल रहा है। अच्छा, आप भी जानते हो प्राची जी कि
ठीक है, देखिए चाहर साहब, चाहर साहब ठीक है, सियासत से अलग हटके, सियासत से अलग हटके ए, एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी, क्योंकि आप खुद किसान नेता हैं। एमएसपी को लेकर किसान जो डरे हुए हैं, उनमें जो दहशत है कि ऐसा ना हो कि उनकी फसल की कीमत उन्हें ना मिल पाए, ऐसा ना हो कि वो ठग जाएं, क्या वो गलत है?
देखिए, ये एमएसपी का चर्चा कब से शुरू हुई?
हम्म।
क्या छह साल पहले और पार्टियों की सरकार इस देश में नहीं रही? क्या 1965 के बाद जब एमएसपी लागू की गई इस देश के अंदर, तो उसके बाद आज तक कभी एमएसपी क्या खत्म हुई? जब देश के प्रधानमंत्री जी अपने जन्मदिन दिन के अवसर पर ये कह रहे हैं कि एमएसपी थी, एमएसपी रहेगी, एमएसपी है, उसके बाद क्या बचता है कुछ कहने के लिए? मैं आपको बताना चाहता हूं प्राची जी, ये जो एक प्रोपेगेंडा जो पैदा किया गया, जो भ्रम डाला गया, ये उन बिचौलियों के द्वारा डाला गया जिन बिचौलियों को आने वाले समय में अपने धंधे और दुकानें बंद होती नजर आ रही हैं।
हम्म। हम्म।
उनको लगता है कि जो बिचौलिए खा रहे हैं वो पैसा किसानों की जेब में जाएगा, बिचौलिए क्या करेंगे?
हम्म।
तो जो बिचौलियों की आज, आज तक वकालत करती रही है कांग्रेस पार्टी और अन्य दल, आज वही लोग इस काम को कराने का काम कर रहे हैं। आज किसान ने बेचारे ने, भोला वाला किसान है, उसने ये बिल नहीं पढ़े हैं, उसे नहीं पता है कि इस बिल से हमारा लाभ क्या होने वाला है।
तो समझाइए ना चाहर साहब, यही तो मैं कह रही हूं कि आप समझाइए, विश्वास दिलाइए। और यही सवाल अभी तक बना हुआ है कि किसान विश्वास क्यों नहीं कर पा रहे हैं। बहरहाल बहुत शुक्रिया आपका चाहर साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमसे बातचीत करने के लिए। तो लगातार सरकार की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम आ, किसान के हित में बिल लेकर आए हैं। किसान कह रहे हैं कि कुछ बातों पर असंतुष्टि है और इसीलिए लगातार आंदोलन कर रहे हैं। वहीं विपक्ष का यह आरोप है कि सरकार बरगलाने की कोशिश कर रही है।